तो कि या शांदार लग रही अभी कलर भी नहीं हुआ और दिखने में देखिए कितना शांदार लग रहा है अज़ गाइस वल्कम बैक तो माइड यूड़ोप फैनल पिके ब्लॉग 07 तो गाइस गनेशमूर्थियों की सीरीज को कंटीव करते हुए आज मैं पहुत शुका हूँ दिशामूर्थी आठ और यहाँ पर बनती है विश्याल काय मूर्थियां अगर माना रायपूर आते हैं और सबस्क्री बड़ी मूर्थियों की बात करते हैं तो दिशामूर्थी आठ का नाम आपने सुना होगा या पहुंचे जरूर होंगे तो किस टाइब की मूर्थियां मनी है और क्या-क्या प्राइस रेंज में बूख है काली है सारी चीजे इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगी तो चलिए बिना कोई डाइम पास करते हुए बिना आपको बोर करते हुए यह जो ब्लॉग है इसको स्टार्ट करते है तो गाइज यह है दिशा मूर्थी आठ का बोर यहाँ पे उनका कॉंटेक्ट नमबर भी है और जो मूर्थिकार है वो है सपन मंडल तो यहाँ पे आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं मूर्थियों की जानकारी के लिए और यह जो है एकदम माना एंटर करते हो ना तो रोडी पे पड़ता है और चलिए अंदर चलते हैं और मूर्थियों आपको दिखाते हैं और सबसे पहला एंटर रहते ही आप देखिए तो यहाँ पे जो है पुट्टी का काम स्टार्ट हो जोका है पुट्टी की गिसाई हो रही है और इसकी अल्मोस-अल्मोस कम्प्लीट है और मूर तो यह जो मूर्ति कला केंद रहे ना यह अपने विशाल काय मूर्तियों के लिए जानी जाती है अगर आप भी बड़ी मूर्तिय डूनते हैं तो इनसे बढ़िया जगा और कहीं नहीं है तो यह देखिए यहां पर चोटी-चोटी मूर्तियां आपको देखने को मिलेंगी एक तो यह हो गया एक तो आपका सुरुति हो गया दूसरा यह दिशा हो गया तो सुरुति का आपने व्लॉग देखा है और आभी हम लोग हैं दिशा में और यह वाले देखिए तो यह लगबग साड़े चार तो यह लगबग साड़े चार पाच फीट के हाइट पर आ जाएंगे और चलिए चलते हैं आपको लेके चलते हैं विशाल काय गनेश मूर्तियों की और तो यह देखिए सबसे फैला मूर्ति कितना विशाल काय है और यह बन रहा है बाबा भोले के थीम पर देखिए कितना जबरदस लग रहा है और साइस की बात करूं तो लगबग 11-12 प्रीट की हाइट की आएगी और लगने में देखिए क्या जबरदस लग रहा है और यहां पे कुछ-कुछ काम चार रहे हैं क्या बना रहे भी आप यह सब सजाने गहना बना रहे हैं अच्छा गहना जो नेकल बात कुछी इस तरीके से निकलेगी यह देखिए और इस तरह आप मुर्तियां देखिए और अभी जितने भी आपको मैं मुर्तियां दिखाऊंगा ना वह लगबग होगी आपकी 13-14 फीट के ऐसे हाइट पे और देखिए अभी तो color होना बाकि है अभी 50% ही काम हुए इसके color होंगे मेरे height से करूँ तो देखिए मैं कहां तक आ पार रहा हूँ और हाइट देखेंगे लगबाग 13-14 फीट की हाइट की यह मुर्तिया आएंगे और फीशे का अगर फ्रेम आप देखेंगे तो यहाँ पे चुहे देखिए और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मूर्तियान है वो अलमोस्ट बूक है कुछ-कुछ मूर्तियान दो चार मुर्तिया इसे खाले होंगे dai की मूर्तियान वो बसता ही नहीं ज़्यादा करके यह बूकिंग पही काम करते हैं क्योंकि इनकी जो साइज वोती वो बड़ी होती है और कॉस्टिंग भी ज्यादा हो जाती है जैसे बच जाते थे हो इनका नुपसान बहुत होता है इसलिए इन लोग जो है बुकिंग पर ज्यादा काम करते है यह देखिए और यह वाली आप देखिए यह लगदग दस फीट की हाइट की मुर्ती है अब यहां पर आप देख सकते हैं और यह जो मुर्ती है यह बाब भोले के थीम पर बन रहा है और क्या शांदार लग रही है अभी कलर भी नहीं हुआ और दिखने में देखिए कितना शांदार लग रहा है जब कलर हो जाएगा तो लगेगा और इस तरफ देखिए यह बन रही है रादा कृष्ण के थीम पर है ना जबरतस्त और यह बाले आप मूर्थी देखिए तो एक सिबड़ कर एक मूर्थी आपको यहां पर देखने को मिलेगी ऐसा नहीं है कि आप ऐसे चल के चले जाओगे आपकी आई केची मूर्थी है पुरा और उपर के तरफ शंक है इधर शक्र है उपर गदा है और यहां पर गनेज ज देखिए आप तो यह वाला जो सेक्षन है ना यह पूरा बिशाल काय मूर्थियों का सेक्षन है अब हम लोग चलते हैं थोड़ी से छोटी मूर्थी देखने के लिए और आपको दिखाते हैं यह देखिए इस साइज पे इधर आओगे थोड़ा से छोटे साइज में 9-10 फ देखिए ओसित हो आपकी अच्छे कैसे की हो यह देखिए यह देखिए गओगे यह देखिए हैं ओवे इस रपगदीखिए है झाल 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 झाल